बगेल धर्मशाला कुसलीपूर पलवल में RWA कुसलीपूर की अध्यक्ष एवं भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश कारेकारेनी सदस्य योगेश कौशिक की अध्यक्षता में रक्तदान शिविर का आयोजन हुआ ये आयोजन पंडिक गोपाल कौशिक के तीसरे स्मृती दिवस के उपलक्ष में हुआ कारक्रम में मुख्य अध्यती विधायक दीपक मंगला वभाजपा जिला महामंत्री वीरपाल दीख्षित रहे विशिष्ट अध्यती राजीव कत्याल सत्वीर पटेल एड़ोकेट कुलदीप सिंग बलदेव अलावपुर राजेंद बैसला लॉक्टरी यश्पाल रहे इस अफसर पर 67 लोगों ने रक्तदान किया योगेश कौशिक ने कहा कि रक्तदान करने से शरीर में हार्ट इटेक का खत्रा कम रहता है कैंसर होने का जोखिम कम रहता है शरीर में स्पूर्थी पैदा होती है और बजन कंट्रोल में रहता है आज 11 सेटमबर 2022 को हमारे दादाजी पांपूज में स्वर्पी बटे को गोपाल पॉसे कि तीविस से सिंविटी दिवस्क उप्रक्स में रक्तदान सीविर का आयोड़न किया गया है इस रक्तदान सीविर का जो मुक्यावते से ही है कि हमें रक्तदान करके जो जरूरत बंद लोग है उनका जीवन दाद देना चाहिए उनको जीवन को बचाना चाहिए क्योंकि आज के समय में बहुत से लोग ऐसे हैं जिने रक्त की जरूरत है जो किसी एसी डेंटल के कारण परेसान है या किसी बीमारी के कारण परेसान है तो उन्हें के वार रक्त की ज़्यादा ज़रूरत कर जाती है तो उन्हें इस लिए लगाते हैं ताकि रक्त के कारण उन इस कारण हम व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। इस अफसर पर सुखदेव भारदवाज ने 23 बार रख्तदान कर सराहनिय काम किया। इस अफसर पर बाबुलाल थानेदार आशा भारदवाज जैचंद भगेल बेदपाल कौशिक अनुज पारशद समय पारशद कृष्णत्र पार्थी मुनेश पांचाल लोकेश छतरपाल महेश बढ़ाना सुनील आरुन बढ़ाना रिशी बढ़ाना एड़ोकेट नरेश शर् गणमाने व्यक्ति उपस्तित रहे कर दो